मौका है अभी Portfolio बनाने का। एज अ रिटेल इन्वेस्टर अगर मेरे पास सौ रुपये है तो मुझे कैसे उसको एलोकेट करना चाहिए लार्ज, स्मॉल और मिड में, और कुछ stocks भी अगर आप बता पाएँ, एक बास्केट आप बना पाएँ हमारे दर्शकों के लिए कि इतने पैसे आप इसमें लगा सकते हैं इस मौके का फ़ायदा उठाते हुए, तो अच्छा है।
तो देखिए सृष्टि, पचास रुपए तो लार्ज कैप में होने चाहिए, तीस रुपए आप मिड कैप में और बीस रुपए आप उस तरह से रखिए कि स्मॉल कैप में जहां आपको मौका मिले उनमें एंट्री और एग्जिट, थोड़ा आपको स्विफ्ट भी होना पड़ेगा। हम आपको रिकमेंडेशन करते हैं, प्रॉफिट बुकिंग आपके हाथ में और लिक्विडिटी रखना अच्छा रहता है। जब मार्केट में ऐसी फॉल होती है तो आपके पास लिक्विड। लार्ज कैप में जैसे आपने कहा एक रिलायंस, एचडीएफसी तो होना है, अल्ट्राटेक, ओएनजीसी और विप्रो, ये पांच हो गए। मिड कैप में जैसे मैंने आपको कहा Hindustan copper is a perfect proxy for metals. Federal bank मुझे बैंकों में बहुत पसंद है। मैंने आपको एस बी आई, सॉरी मैं इंश्योरेंस में भूल गया, इंश्योरेंस में आप कोई भी शेयर लीजिए बहुत बढ़िया है, लेकिन एस बी आई लाइफ मेरा वहाँ टॉप फेवरेट है। और जैसे मैंने आपको कहा मुझे rbl bank और वेदांता, ये पांचों शेयर मिड कैप में बहुत पसंद। देखिए वेदांता अंडरलाइंग में silver, copper, zinc, bauxite and nickel, nickel का only player in the country is Hindustan Vedanta. और जो भी अटकलियां हैं, I think over a period of time अगर डीमर्जर जैसे उन्होंने प्रपोज किया हो गया तो वो वैल्यू अनलॉकिंग होगी and that is a hidden asset, वो इसका भाव बहुत ऊंचा ले जा सकता है।
ओके, तो ये आ, कई सारे पिक्स आपने बताया। देखिए भसीन जी, ढेर सारे सवाल भी आ रहे हैं, हमारे दर्शक भी बहुत एक्साइटेड है आपको आ, क्योंकि आप आज उनके जवाब दे रहे हैं। पर उन इनका एक सवाल लेने से पहले मैं आपसे एक बार पीएसयूज पे राय जानना चाहूँगी, क्योंकि पीएसयू बैंकिंग में आपने ज़रूर बोला कि अब मौका है थोड़ा प्रॉफिट बुक करते रहिए, पर जिस तरीके से हमने बाकी अन्य पीएसयूज में चाल देखी है, be B B H E L, P F C, R A C, क्या आपको लगता है कि साल 2024 फिर से मौका हो सकता है जहाँ पे पीएसयूज अच्छा Return दे, या इस साल किस तरीके की Return की उम्मीद करें?
हाँ, तो बहुत अच्छी आपने बात भी, देखिए ये बहुत बड़े मल्टी बैगर्स हो चुके हैं, इस भाव पे आपको रिकमेंड करना थोड़ा सा आउट ऑफ प्लेस होएगा, लेकिन अगर हैं तो रखिए।
हम्म।
<clears throat> मुझे आईआरसीटीसी बहुत अच्छा लगता है अंडरलाइंग बिजनेस पे। आप देख सकते हैं वंदे भारत कैसे चल रही है। अ, मेरी वाइफ अभी जयपुर गई तो बत्तीस सौ पचास की टिकट थी, वो ट्रेन से गई फ्रेंड, तो ढाई सौ रुपये तो उन्होंने कमीशन ले ली। तो आप सोच सकते हो आईआरसीटीसी 85% एबिटा कमाती है ट्रेन टिकट्स पे, 36% ऑन नीर जो वाटर की उनके पास 80% मार्केट शेयर है, और 60% ऑन फूड जो केटरिंग वो करते हैं। प्लस उन्होंने स्विगी के साथ टाई अप कर दिया। और आज आपको बताऊं, rail travel is even more than a common man's dream, वो सब हो गया, नेसेसिटी हो गई है। दूसरा मुझे कॉनकॉर बहुत पसंद, आप देखिए जिस तरह से रेल ट्रैफिक कॉरिडोर बढ़ रहा है, अडानी जिस तरह से एक्सपैंड कर रहा है, Reliance, Concor is a must have in your portfolio.
और तीसरा मैं यहाँ सजेस्ट करूंगा नैल्को। मुझे लगता है Nalco can be an huge under out performer on the sheer back के iron ore, bauxite and aluminium तीनों में उसके पास इनहेरेंट वो है। तो ये और हिंदुस्तान कॉपर, क्योंकि copper cathode in the country only one company has Hindustan Copper, और अगर copper prices three year high पे हैं और raring to go because of China come back, तो ये बहुत आउट परफॉर्म कर सकते हैं।